हलो नमस्कार दोस्तों विल्कम बैक टू जनर रिव्यू दोस्तों कैसे हैं आप सब और आज की जो हमारी वीडियो है वो होने वारी है चिक ब्लाक शैंपू पर दोस्तों इससे पहले मैंने चिक वाइट शैंपू का भी वीडियो बनाया था अगर आपने वह नहीं देखा है तो प्लीज आप उसे जरूर से देखिए ताकि आप इसमें इन दोनों में कंपैरिजन कर सकें तो उसका लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आज की वीडियो दोस्तों होने वाली है ब्लाक चिक और बदाम है जो खास इसके सबसे स्पेशल इंग्रीडेंट्स है और जो यह शैंपू है लॉंग अन थिक हेर के लिए है अगर आप चाते हैं कि आपके बाल जादा लॉंग हो थिक हो तो आप यह शैंपू जरूर से यूज कर सकते हैं इस समय मेरे हाथ में दोस्तों 50 पैसे वाला पाउच है और 50 पैसे में भी काफी अच्छी 4 ग्राम की क्वेंटिडी आ जाती है दोस्तों वीडियो को और आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे यही कहना चाहूंगी कि जरूर से सब्सक्राइब कर लीजी अगर आप पहली बार आएं तो भी सब्सक्राइब कर लीज तो दोस्तों पूरा इसका नाम क्या है इसका नाम है चिक है फॉल प्रिवेंट यानि कि अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ज़ड़ रहे हैं तूट रहे हैं रूखे सुखे बेजान हो रहे हैं तो आप इसे डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात दोस्तों इसके जो इंग्रीड़ेंट्स हैं कुछ हट तक काफी नाच्रल इंग्रीडेंट्स है और 50 पैसे में 4 ग्रैम की आपको काफी ज़्यादा कौइंटी डि मिल जाती हैं दोस्तों अगर आपके बाल छोटे हैं यानि की जैसे बॉइस के बाल होते हैं या फिर गल्स क काफी छोटे बाल हैं तो आप यह 50 पैसे वाला एक पाउच आप यूज कर सकते हैं काफी आपके बालों के लिए काफी रहेगा, काफी जादा लेदर भी यह करता है यानि की जाग भी इससे बहुत जादा बनते हैं, लेकिन अगर आपके बाल बढ़े हैं भारी ही आपके बालों को कर देगा तो बहुत जादा मैं आपको आपको सही बात बता हूँ तो इतना जादा इसका जो इसका क्लेम है वो ये इस पर बहुत जादा खरा नहीं उतरता है हाला कि किसी भी शैंपू को आप बहुत जादा लंबे समय तक यूज़ करेंगे तब ही आपको इसकी पूरी पूरी जितने भी क्लेम्स हैं मुझे सही में पता चलेंगे तो बहुत जादा मैं आपको पहले ही कह दूँ कि आप सोचेंगे बहुत जादा लॉंग थिक बाल हो जाएंगे आपके तो ऐसा कुछ नहीं एक रेगुलर शैंपू के तौर पे काफी अच्छा शैंपू आप इससे डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं दोस्तों आने वाली वीडियो में मैं आपके लिए ब्लैक और वाइट चिक शैंपू का कमपैरिजन भी लेके आउँगी कि इन दोनों में से कौन सा बेस्ट है फिलाल तो मैं आपको आज ब्लैक शैंपू के बारे में ही बता रही हूँ एक और चीज़ दोस्तों मैं बता देना चाहती हूँ अगर आप डेली शैंपू यूज़ करते हैं तो आप डेली शैंपू प्लीज यूज़ मत करिए अगर आप कोई नैच्रल शैंपू यूज़ करते हैं तो आप उसे डेली यूज़ कर सकते हैं लेकिन अगर आप चिक को बाल दोएंगे तो उससे आपके बालों को नुकसान होगा मेली नुकसान में यही होगा दोस्तो तूटेंगे जडेंगे और रूखे आपके बाल हो जाएंगे स्कैल्प आपकी रूखी हो जाएगी तो हफते में दोसे तीन बार आप इसे बिल्कुल यूज कर सकते हैं आने व झालिये